Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. आप में से काफ़ी सारे लोग अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, स्पेसिफिकली IBPS जो कंडक्ट करता है, और उसमें दो सेक्शन ऐसे हैं जो मतलब बहुत ही प्रॉब्लमेटिक हो गए बहुत सारे लोगों के लिए। मैं ऐसे लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ कि जो जिनका ये पढ़ाई इसके बारे में अच्छा है। अगर आपका quant और reasoning अच्छा है ना तो आपका सिलेक्शन के चांस बहुत बढ़ जाएंगे, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे एग्जाम में quant एंड reasoning जो है वो डिसाइडिंग फैक्टर होता है। उसमें अगर आप कुछ एक मिनिमम नंबर मार्क्स नहीं लाते हैं तो फिर आपका सिलेक्शन होता नहीं। भले आपका जो अगले स्टेज वाला पढ़ाई है, जैसे RBI का एग्जाम है, मान लीजिए कि quant और reasoning जो है वो बहुत डिफिकल्ट आता है। बहुत ऐसे सारे लोग हैं जो ईएसआई है, फाइनेंस है, डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश है, बहुत आगे वाले जो सेक्शंस होते हैं उसके लिए रेडी है, लेकिन ये दो सेक्शन के वजह से उनका फेज़ वन ही क्लियर नहीं कर पाते हैं वो। तो आज मैं आपको दो तीन ऐसे एग्जाम बताऊंगा और विथ एग्जाम्पल बताऊंगा, विथ मैं स्कोर कार्ड दिखा के बताऊंगा कि ऐसी कौन सी एग्जाम्स है जहां पर पढ़ने की जरूरत नहीं। यानी कि देखो, हम सब कुछ ना कुछ पढ़ते हैं, मिनिमम आता है, लेकिन ये एक एग्जाम इसमें ऐसा है कि भाई उसमें आपको कुछ भी नहीं आता है। मैं तो आपको निगेटिव मार्क दिखाऊंगा। मैं आपको ऐसा स्कोर कार्ड यहाँ पे दिखाने वाला हूँ जिसमें स्टूडेंट को reasoning में निगेटिव मार्क्स मिले हैं, स्टिल उन्होंने फेज़ वन क्लियर किया है। अभी फेज़ टू के लिए भी अच्छी पढ़ाई चालू है, फाइनल सिलेक्शन भी हो सकता है। और सिर्फ मैं आगे की नहीं बोल रहा हूँ, पीछे भी ऐसे मतलब इन द पास्ट भी ऐसे काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हुए कि जिनका quant एंड reasoning बहुत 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 वीक है, स्टिल उन्होंने ऐसे जॉब हासिल किए जहाँ की सैलरी डेढ़ दो लाख से ज़्यादा है, करेक्ट। लेकिन यहाँ पर मैं आपको ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ कि भाई quant reasoning नहीं आता तो बाकी सेक्शन का क्या, ऐसा तो होगा नहीं भाई मुझे कुछ भी नहीं आता और मुझे जॉब चाहिए। This is not possible in this world. आपको कुछ ना कुछ तो भी अच्छा आना चाहिए। अभी मान लीजिए कि भाई मुझे quant और reasoning नहीं आता है, लेकिन फिर उस केस में मेरा इंग्लिश बहुत अच्छा होना चाहिए, मेरा जीके बहुत अच्छा होना चाहिए, और आप किसी ना किसी एरिया में आपका जो स्पेशलाइज्ड नॉलेज है वो भी होना चाहिए। मैं किस एग्जाम की बात कर रहा हूँ वो आपको आगे पता चलेगा। और आपको इसके बारे में देखो, ऐसे जो वीडियो होते हैं ना, जब जहाँ पे हम सक्सेस नहीं हो पाते यार, हमें कुछ नहीं मिल रहा, तो फ्रस्ट्रेशन निकलता है। ये मैं बहुत समझता हूँ क्योंकि मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स का साइकोलॉजिकल काउंसलिंग करता हूँ और ये जायज़ है। अगर आपको यहाँ पे कुछ लिखना है तो आप लिख दीजिए, कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि वो फ्रस्ट्रेशन निकालने का सबसे अच्छा वे है यूट्यूब, जहाँ पे आपको जितना चाहे आप लिखिए, सामने वाला पढ़ेगा नहीं पढ़ेगा, आपका क्या कहते हैं, आपका कमेंट्स डिलीट हो जाएगा, लेकिन आपका जो दिमाग का जो टेंशन है वो निकल जाएगा। इसलिए मैं कभी ऐसा जो कमेंट्स होते हैं ना भाई, मैं पढ़ लेता हूँ, फिर डाला में डिलीट कर देता हूँ। आपका भी मन का ये हाल कम हो गया कि यार मैंने कुछ बोल दिया और मैंने भी उसको डिलीट किया, तो आप भी खुश मैं भी खुश, ठीक है। तो ये बात समझिए। और मैं आपको कहता हूँ कि ये डेफिनेटली ऐसी बात कोई नहीं करेगा, क्योंकि लोग क्या है ना, लोग सिर्फ ऊपर ऊपर की बातें जानते हैं। एक्चुअली एग्जाम में सेलेक्ट होने के लिए, जैसे कल एक मैंने वीडियो बनाया था भाई, वन थर्ड जो है सिर्फ स्टडी का पार्ट होता है आपके सक्सेस में, वन थर्ड क्या है, स्टडी का पार्ट है, वन थर्ड आपकी स्ट्रेटेजी है और वन थर्ड आपका स्ट्रेस हैंडलिंग कैपेसिटी है। सारे के सारे लोग सिर्फ वन थर्ड स्टडी पे फोकस करते हैं, भाई वो तो करना ही है, वो हम भी करेंगे, सब करेंगे, लेकिन जो दूसरी दो बातें हैं उस पर बहुत कम लोग बोल सकते हैं और बोलते भी नहीं है, ठीक है। तो चलो यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी देखो, हम जितनी सारी एग्जाम्स होती है IBPS की स्पेसिफिकली हम बात करते हैं, आपको पता है जनरली फेज वन में क्या होता है, प्रीलिम्स में क्या होता है, quant इंग्लिश reasoning होता है। जब तक आप ये क्लियर नहीं करते आप आगे नहीं जा सकते। आगे क्या होता है, आगे भी quant इंग्लिश reasoning होता है, उसके साथ जीए हो सकता है, जनरल अवेयरनेस, कंप्यूटर नॉलेज हो सकता है, उसके बाद डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश हो सकता है, जैसे आपके IBPS पीओ में होता है, SBI पीओ में होता है, बहुत सारे एग्जाम में डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश का एक पार्ट होता है। और उसके बाद कुछ कुछ जगह पे इंश्योरेंस का भी जनरल अवेयरनेस होता है। और कोई स्पेशलाइज एग्जाम है जैसे RBI में है, NABARD में है, IRDA में है, इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज होता है, कुछ एग्जाम में मैनेजमेंट है, फाइनेंस है, एग्रीकल्चर है, कोर इंश्योरेंस है जैसे IRDA के एग्जाम में होता है, कॉमर्स है, अकाउंटेंसी है, कॉस्टिंग है, स्पेशलाइज एग्जाम में फॉरेस्ट भी आता है, क्रेडिट भी आता है, मार्केटिंग है, IT है, लॉ है, इकोनॉमिक्स है। तो आपको इसमें से कुछ तो भी एक जो बात है वो बहुत यानी कि बहुत अच्छे लेवल पे आना चाहिए। तो पहले तो हमने देख लिया अभी quant और reasoning नहीं आता है, लेकिन कुछ ना कुछ तो आना चाहिए और वो भी अच्छे लेवल का आना चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया पूरा जो एग्जाम है हमारा, पूरा जो गैमेट ऑफ exams है IBPS के अंदर, उसमें ये ऑलमोस्ट 90-95% एरिया मैंने कवर किया। अगर आप कुछ रह गया तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, ठीक है। मैक्सिमम लोग यहाँ पे फंस जाते हैं, करेक्ट, और वो भी स्पेसिफिकली quant और reasoning में फंसते हैं। अभी हम आएंगे, अभी थोड़ा पेशेंस रखिए, हम आएंगे, हम किस एग्जाम के बारे में बात करें। चलिए, अभी ये है एग्जाम SEBI का। मैं आपको विथ ये एक्चुअल मार्कशीट है, ये देखो ये कैंडिडेट है, reasoning में कितने मार्क्स मिले हैं, निगेटिव मार्क्स मिले हैं। आप, मैं, मैं बताता हूँ, आप में से किसी का तो इतना तो खराब नहीं होगा, करेक्ट, कि निगेटिव आया है यहाँ पे स्कोर, निगेटिव स्कोर आया, निगेटिव, अगर अटेम्प्ट भी ये नहीं करते तो भी जीरो मार्क आ जाते, लेकिन अटेम्प्ट करके गलत हो गया, निगेटिव मार्क आया। लेकिन ये मार्क देख लीजिए, पेपर टू, ये पेपर टू है SEBI का, इसमें क्या क्या था, कॉमर्स था, मैनेजमेंट था, अकाउंट्स था, कॉस्टिंग था, कंपनीज एक्ट है, प्योर इकोनॉमिक्स है और फाइनेंस है। यहाँ पे कितने मार्क्स आए, 80.5, यानी कि मैं कहता हूँ ये पहले 10 ऑल इंडिया पहले 10-15 लोगों का मार्क होगा। पासिंग के लिए कितना चाहिए था, यहाँ पे 30 मार्क चाहिए थे मिनिमम, यहाँ पे मिनिमम 40 और यहाँ पे मिनिमम 80। इन्होंने क्लियर किया, फेज वन क्लियर किया, अभी मेंस में जाएंगे, अभी देखते हैं आगे क्या होगा। और ये एक ऐसा एग्जाम है, यहाँ पर कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, यहाँ पर कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं, यानी कि अगर मेरा इंग्लिश बहुत अच्छा है और मेरा जीए बहुत अच्छा है तो 100 में से अगर मैं ये दोनों सेक्शन मिला के 30 मार्क लाता हूँ, करेक्ट, इसको 25 मार्क है, इसको 25 मार्क है, और reasoning और quant मान लीजिए मैं अटेम्प्ट भी नहीं करूंगा, 0 0, अगर मेरा 25 में से मुझे 15 मिलते हैं इंग्लिश में और जीए में 25 में से 15 मिलते हैं तो मैं ये एग्जाम का प्री क्लियर कर लूँगा, लेकिन ये 30 मार्क निकाल लिया, लेकिन ये जो पेपर है मेरा बहुत अच्छा होना चाहिए, बहुत अच्छा यानी कि बहुत अच्छा। मैंने आपको दिखा दिया है, अगर आपको quant और reasoning कुछ भी नहीं आता है तो भी आप कुछ एग्जाम्स है वो क्लियर करके, और ये जो इसकी जो सैलरी है वो मिनिमम 1.5 लाख है, 2 लाख तक भी जाती है, और इसका भी सैलरी रिवीजन होना बाकी है। यानी कि मैंने बहुत बार लोगों को बोला है कि भाई पहले आप देखो कि आपको क्या आता है क्या नहीं आता है, ऐसा मत करो कि आप सारे एग्जाम देना चालू किया। मुझे मेरी अभी मैं यहाँ पे दूसरा भी एक सिचुएशन दिखा सकता हूँ आपको, मेरे टेलीग्राम चैनल पे डाला हुआ है, यहाँ पे 40 मार्क मिल गए, यहाँ पे 70 मार्क मिल गए, तो यानी कि इनका quant और reasoning अच्छा है, करेक्ट। तो हमें देखना है कि भाई मुझे क्या आता है, यानी कि ये SEBI ऐसा एग्जाम है जहां पर quant और reasoning आपको कुछ भी नहीं है, यानी कि जीरो, बिल्कुल भी अटेम्प्ट भी नहीं करेंगे तो भी आप यहाँ पे फेज 1 क्लियर करेंगे। और ये पेपर अगर आपका बहुत अच्छा होगा, आपका डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश अच्छा होगा, आपका कम्युनिकेशन अच्छा होगा, तो भैया आपका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे हो सकता है। बाकी कोई एग्जाम ऐसे नहीं भाई, क्लर्क की भी एग्जाम नहीं है, IBPS क्लर्क नहीं है, आरआरबी क्लर्क नहीं है, जहां पर अगर आपको reasoning एंड quant नहीं आता है बिल्कुल भी तो आप प्रीलिम भी क्लियर नहीं पाएंगे, फेज 2 मेंस में आपको अटेम्प्ट करने का भी मौका नहीं मिलेगा। चलिए अभी आते हैं दूसरी एग्जाम पे। अब ये कौन सा एग्जाम है? ये है आपका NABARD का ग्रेड ए का एग्जाम, इसकी भी सैलरी 1.5 लाख से ज़्यादा है। अभी यहाँ पे देखते हैं quant है, ये देखो ये quant है, यहाँ पे कितने मार्क्स चाहिए? 20 में से सिर्फ 3 मार्क्स चाहिए। ये RBI जैसा नहीं है, अगर आप देखेंगे इसका भी परसेंटेज वाइज ये 15% है, करेक्ट। ये जो है ये भी परसेंटेज वाइज 15% है, लेकिन RBI का एग्जाम बहुत बहुत डिफिकल्ट है, ये इतना नहीं है। आप यहाँ पे जितने सारे लोग देख रहे हैं भाई उनको तो 3-3 मार्क तो मिल ही जाएंगे, जितना आपने जो कुछ भी पढ़ा होगा। अगर आप कैटेगरी से आते हैं तो भाई आपको तो एक ही मार्क चाहिए, यानी कि सिर्फ 5% चाहिए, करेक्ट। quant और reasoning में 20 में से कितने, 1 मार्क। यानी कि NABARD भी एक ऐसा एग्जाम है, जैसे मैंने कहा कि SEBI में अगर आपने अटेम्प्ट भी नहीं किया तो भी आपका सिलेक्शन हो सकता है, नेगेटिव भी स्कोर हो सकता है, लेकिन NABARD में ऐसा नहीं है। NABARD में एटलीस्ट कुछ तो भी चाहिए, वहां पे सेक्शनल कट ऑफ नहीं था, यहाँ पे चाहिए। लेकिन ये जो है आप जितने सारे लोग वीडियो देख रहे हैं, आप NABARD का प्रीवियस ईयर का कोई भी 2 पेपर लीजिए, फेज 1 का सॉल्व करके देखिए भी आपको 3 मार्क तो मिल जाएंगे। यानी कि ये भी एक ऐसा एग्जाम है जहां पर आपको quant एंड reasoning बहुत कम आता है, बहुत कम आता है, तो भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। लेकिन इसमें क्या है, आपका जनरल अवेयरनेस, आपका E S I, A R D ये बहुत अच्छे लेवल पे होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव का भी और डिस्क्रिप्टिव का भी, और बाद में जो आपका इंटरव्यू है वहां पे भी आपके स्किल होना चाहिए। यानी कि ये भी ऐसा एग्जाम है जो लोगों को quant और reasoning वीक है उनके लिए ये भी एक एग्जाम है। और, और एक एग्जाम बताता हूँ, और एक एग्जाम है, ये है आपका IFSCA के एग्जाम। यहाँ पर भी ये जो है आपका ये कॉमन कट ऑफ है, करेक्ट। यहाँ पे भी कॉमन कट ऑफ है, यहाँ पे कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है और यहाँ पे भी अगर आपने मिनिमम मार्क्स लाए quant एंड reasoning में, इसका पेपर इतना भी डिफिकल्ट नहीं होता है तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सिर्फ थर्टी परसेंट आपको मार्क्स लाना है और वो भी हंड्रेड में से, यानी कि अगर आपने किसी दो सेक्शन में बहुत अच्छा कर लिया और बाकी सेक्शन में मिनिमम मिनिमम कर लिया तो भी हो जाएगा, ठीक है। और अभी अगर आप IRDA की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अभी IRDA का एग्जाम आया है तो थर्टी फर्स्ट अगस्त को हमने एक ये, ये हमारा इंट्रो क्लास है, यानी कि जो स्टूडेंट ने हमारी बैच चालू हो गई है, कुछ स्टूडेंट्स का अभी लेट ज्वाइन किया है या कुछ क्लास मिस हो गई तो ये, ये क्लास जो है अटेंड कर सकते हैं। इसके बारे में जो लिंक है मैंने कमेंट सेक्शन में दिया है, वहाँ से आप ये ज्वाइन कर सकते हैं। और एग्जाम के बारे में या कोर्स के बारे में अगर आपको कुछ पूछना है तो आप यहाँ पे पूछ सकते हैं। तो ये देखो, ये मैंने आपको विथ प्रूफ आपको दिखा दिया है। कभी-कभी क्या है लोग, मतलब देखो यहाँ पे क्या है ना, आप एक बात समझ लीजिए, बहुत बार लोग यहाँ पे ना मुझे बोलते हैं कि भाई इनको तो कोर्स बेचना है, भाई वो तो है ही है। यहाँ पे कोई भी जिसका यूट्यूब चैनल है कोई भी यहाँ पे सोशल सर्विस नहीं कर रहा, ये बात समझ लीजिए आप। और ये जब आप बात समझेंगे तब आपका ये टेंशन दिमाग से निकल जाएगा। आप ये बार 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 कुछ लोग है ना आके बोलते हैं भाई इनको तो कोर्स बेचना है, भाई वो तो बहुत क्लियर है, करेक्ट। कोई भी सर्विस है आप मुझे प्लेटफॉर्म पे जाके दिखाइए विदाउट प्लेटफॉर्म टिकट, भाई पकड़ लेंगे, वो तो सरकार है, करेक्ट। तो ये हमारा पूरा कैपिटलिस्ट वर्ल्ड है। यहाँ पर जो देखो, यहाँ पे आप जो सर्विस खरीदेंगे ना उसके बारे में आपको सर्विस मिलेगी अच्छी। और आपको पता है हमारा बैकग्राउंड क्या है। अभी ये जो तीन फैकल्टी दिखाई भाई, ये तो इसमें से सर वेटिंग लिस्ट नंबर वन है, मैं RBI में जॉब किया है मैंने, और पारिक सर ने तो बीस साल का इंश्योरेंस में उनका एक्सपीरियंस है। तो ये आपको करना है बिल्कुल भी। यहाँ पे क्या है, आजू बाजू में बहुत निगेटिविटी है, बहुत फ्रस्ट्रेशन है। अगर आपको यहाँ पे निकालना है तो निकाल दीजिए, अगर कमेंट अच्छा होगा तो मैं रखूंगा, अदरवाइज मैं डिलीट करूंगा, आपको भी अच्छा लगेगा मैं भी उसको डिलीट कर दूंगा, ठीक है। तो ये क्या है, आपको खुद के बारे में सोचना है। और ये जो मैटर है ना, ये मैंने इसलिए किया है क्योंकि बहुत लोग इसके वजह से अटके हुए हैं, उनका एग्जाम नहीं निकल रहा है। लेकिन भाई ये तो मैं बिल्कुल नहीं भी नहीं बोल रहा हूँ कि आपको कुछ भी नहीं आता तो भी जॉब मिल जाएगा, वैसा तो नहीं होगा। लेकिन quant एंड reasoning जो हर्डल हुआ है उसके बारे में मैंने बताया, लेकिन ये जो अलग पेपर है वो उसके बारे में आपको तो अच्छा सा पढ़ना पड़ेगा। इसके बारे में आपको क्या लगता है, आपके क्या व्यूज़ हैं, कमेंट सेक्शन में लिखिए। और कोई भी एग्जाम के बारे में कुछ भी पूछना है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, आपको पता है मैं उसका आंसर देने का ट्राई करता हूँ। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.